Hello friends and welcome to our channel. My name is Adarsh Krishna and you are watching Bright Academy channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jee advanced के marks vs rank के बारे में, यानी कि लास्ट 4 इयर्स में जो आपका jee advanced का rank रहा है वो marks के हिसाब से कैसे वेरी किया उसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि जो आपका rank है वो कहाँ से कहाँ तक फ्लक्चुएट करने वाला है आपके marks के हिसाब से jee advanced 2020 में। ओके, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो JEE Advanced marks versus rank analysis. तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे jee advanced 2019 का marks vs rank के बारे में। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद हम बात करेंगे लास्ट 3 इयर्स यानी 2018, 17 और 16 का जो marks vs rank का कंपैरिजन है उसको देखेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं jee advanced 2019 का marks vs rank को। तो जो आपका jee advanced 2019 का rank 1 था उसके जो marks थी वो jee advanced 2019 का आपका हाईएस्ट marks था, यानी कि 346 marks आया था आपका rank 1 का। ओके, rank 2 का आपका आया था 340 marks, rank 3 335 marks, rank 4 333 marks, rank 5 328 marks, rank 10 310 marks, rank 45 284 marks, rank 87 273 marks, rank 237 252 marks, rank 500 227 marks. आपके 220 marks में आए थे 648 rank, 216 में 746 rank, 214 में 780, 211 852 rank, 210 आपके 868 rank, 207 में आपके आए थे 981 rank और 206 marks में आपका आया था 1000 rank. ओके, 206 marks में आपका आया था 1000 rank jee advanced 2019 में। तो ये तो बात हो गई jee advanced 2019 की marks vs rank की। अब हम बात करते हैं लास्ट 3 इयर्स के marks vs rank के बारे में। तो आप ये देख सकते हो आपका rank का कॉलम है, ये 2018 के marks का कॉलम है, फिर आपका 2017 के marks का कॉलम है, फिर आपका 2016 का marks का कॉलम है। तो जो आपका rank 1 था 2018, 17 और 2016 में उसके हाईएस्ट marks थे। आपके 2018 में थे rank 1 के 337 marks, 2017 में 339 marks, 2016 में 320 marks. और ये सारे जो marks हैं ये कॉरेस्पॉन्डिंग ईयर्स के हाईएस्ट marks थे, ठीक है। jee advanced में 101 rank पे आपका 2018 में था 272 marks, 2017 में 305, 2016 में 246 marks. 201 rank पे आपका 2018 का marks था 258 marks, 2017 295 marks, 2016 230 marks. 301 rank पे आपका था 2018 में 247 marks, 2017 का डेटा नहीं है। 2016 में आपका था 206 marks, यानी 206 marks पे आपका आया था 301 rank 2016 में। फिर आपका 2018 में 207 marks पे आया था 2101 rank, 243 marks पे आपका आया था 2101 rank और फिर आपका 2016 में 178 marks में आया था 2101 rank. ओके, फिर आपका देख सकते हो 2018 में 174 marks में आपके आए थे 3301 rank, 2017 में 227 marks पे, 2016 में 147 marks पे। फिर आप 2018 में देख सकते हो 159 marks पे आपके आए थे 4901 rank, 2017 में आपके 212 marks पे आए थे, 2016 में आपके इतने ही rank 135 marks पे आए थे। फिर आपका 2018 में 138 marks पे आया था 8201 rank, 2017 में आपका 190 marks पे आया था ये rank, और 2016 में आपका ये rank 118 marks पे आया था। ओके, फिर आप देख सकते हो 2018 में 130 marks पे आपका आया था 10,001 rank, 2017 में 182 marks पे आपका आया था 10,001 rank, 2016 में आपका 111 marks पे आपका आया था अराउंड 10,000 rank. ओके, फिर आप देख सकते हो 2018 में 128 marks पे आपका आया था 10,501 rank, 2017 में सेम rank आपका आया था 180 marks पे, और 2016 में आपका सेम rank आया था 110 marks पे। ओके, सो गाइज आप देख सकते हो कि जो rank vs marks है आपका, या फिर marks vs rank कह सकते हो, वो JEE Advanced का एवरी ईयर बहुत ज़्यादा ही वेरी करता है। ठीक है, तो आप कुछ भी पहले से प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन आपको एक आइडिया लग गया होगा कि जो आपका rank है वो कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, ये सारे marks vs rank के एनालिसिस देखने के बाद। Okay, so that's all in this video guys. If you find this video helpful, please like and share this video with your friends and do subscribe to our channel to get more updates. Thanks for watching.